हम अपने घर के अंदर सुख शांति के लिए अनेक तरह के उपायों को करते हैं और उन्हीं के अंदर यह एक उपाय है जिसके अंदर हम अपने घर में कुबेर की मूर्ति को स्थापित करते हैं ताकि हमारे घर की आर्थिक परेशानियां दूर हो जाएं। वैसे भी आज के समय के अंदर धन के बिना कुछ भी नहीं होता है। यदि हमारे पास धन नहीं है तो कोई हमें पूछेगा भी नहीं। आपको बता दें कि कुबेर हिंदू धर्म में धन के देवता के रूप में पूजे जाते हैं। उन्हें यक्षों का राजा भी कहा जाता है और वे उत्तर दिशा के दिक्पाल भी हैं। कुबेर के बारे में कई रोचक कथाएं मिलती हैं। कुछ कथाओं के अनुसार वे ब्रह्मा जी के मन से उत्पन्न हुए थे, जबकि अन्य कथाओं के अनुसार वे महर्षि विश्रवा के पुत्र थे। घर में कुबेर की मूर्ति रखने के फायदे के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। यदि आप भी अपने घर के अंदर कुबेर की मूर्ति रखे हुए हैं तो इससे आपको कई तरह के फायदे मिलेंगे, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नंबर एक, धन वृद्धि। कुबेर धन के देवता हैं। उनकी मूर्ति घर में रखने से धन में वृद्धि होती है। माना जाता है कि उनकी कृपा से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। आजकल धन के बिना कुछ भी नहीं होता है। जिसके पास धन नहीं है उसको कोई भी नहीं पूछता है। नंबर दो, समृद्धि आती है। कुबेर केवल धन ही नहीं बल्कि समृद्धि भी प्रदान करते हैं। उनकी पूजा करने से घर में सुख शांति और समृद्धि आती है। तो यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख और शांति आए तो कुबेर की मूर्ति को अपने घर में रखें। नंबर तीन, नकारात्मक ऊर्जा का नाश। कुबेर की मूर्ति घर में नकारात्मक ऊर्जा को दूर करती है। इससे घर में सकारात्मक वातावरण बनता है। नकारात्मक ऊर्जा जब आपके घर में घुस जाती है तो वह सब कुछ बर्बाद करने लग जाती है। हर तरह से आपको नुकसान पहुंचाती है। इसलिए उसको भगाने के अनेक उपाय किए जाते हैं। नंबर चार, व्यवसाय में सफलता। व्यापारियों के लिए कुबेर की पूजा बहुत लाभदायक मानी जाती है। उनकी कृपा से व्यापार में तरक्की होती है। आत्मविश्वास में वृद्धि। ऐसा माना जाता है कि कुबेर की पूजा करने से व्यक्ति में आत्मविश्वास बढ़ता है। नंबर पाँच, मान सम्मान में वृद्धि। कुबेर की कृपा से व्यक्ति को समाज में मान सम्मान मिलता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कुबेर की मूर्ति घर में रखने से आपके घर में धन आता है और यह धन आपको मान सम्मान दिलाने का काम करता है।
नंबर छः, कुबेर की मूर्ति को किस दिशा में रखना चाहिए? आपको बता दें कि कुबेर की मूर्ति को आप दो दिशाओं के अंदर रख सकते हैं। उत्तर पूर्व दिशा के अंदर आप इसको रख सकते हैं और मूर्ति का मुख पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए और पूजा करते समय भक्त का मुख पूर्व दिशा में होना चाहिए। कुबेर की मूर्ति उत्तर दिशा में दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके रखी जाए। भक्त प्रार्थना करते समय उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठ सकते हैं। नंबर सात, कुबेर प्रतिमा के आसपास क्या क्या नहीं रखना चाहिए। कुबेर देवता धन के देवता हैं। उनकी प्रतिमा को घर में रखने से धन लाभ होता है, लेकिन कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आइए जानते हैं कि कुबेर प्रतिमा के आसपास कौन सी वस्तुएँ नहीं रखनी चाहिए। टूटी हुई या क्षतिग्रस्त वस्तुएँ। टूटी हुई या क्षतिग्रस्त वस्तुएँ नकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक होती हैं, इसलिए कुबेर प्रतिमा के आसपास ऐसी वस्तुएँ बिल्कुल न रखें। गंदगी। कुबेर प्रतिमा को हमेशा साफ सुथरा रखें। इसके आसपास गंदगी या धूल मिट्टी नहीं होनी चाहिए। काली या नीली वस्तुएँ। काला रंग शनि देव का रंग माना जाता है और नीला रंग समुद्र का रंग है। इन रंगों की वस्तुएँ कुबेर प्रतिमा के आसपास नहीं रखनी चाहिए। लोहे की वस्तुएँ। लोहे की वस्तुएँ नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करती हैं, इसलिए कुबेर प्रतिमा के आसपास लोहे की वस्तुएँ नहीं रखनी चाहिए। तेज धार वाली वस्तुएँ। चाकू, कैंची जैसी तेज धार वाली वस्तुएँ घर में नकारात्मक ऊर्जा पैदा करती हैं, इसलिए इन्हें कुबेर प्रतिमा के आसपास नहीं रखना चाहिए। पुराने अखबार या पत्रिकाएँ। पुराने अखबार या पत्रिकाएँ नकारात्मक ऊर्जा का स्रोत होते हैं। इन्हें कुबेर प्रतिमा के आसपास नहीं रखना चाहिए। सूखे फूल। सूखे फूल मुरझाए हुए जीवन का प्रतीक होते हैं, इसलिए इन्हें कुबेर प्रतिमा के आसपास नहीं रखना चाहिए। जलती हुई मोमबत्ती। कुबेर प्रतिमा के सामने जलती हुई मोमबत्ती रखते समय सावधानी बरतें। यह सुनिश्चित करें कि मोमबत्ती सुरक्षित रूप से रखी गई हो।